यस, गुड मॉर्निंग बच्चों, नमस्कार। मैं अशोक कुमार साहू, आपका मेंटर, आपका करियर गाइड, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने इंस्टीट्यूट VOOGLY क्लासेस में। My dear friends, good morning you all. तो कैसे हैं आप लोग? अरे भाई बोलो मेरे बब्बर शेरों, हर हर VOOGLY, घर घर VOOGLY। प्यारे दोस्तों, खुशखबरी है आप सबके लिए, आपका इंस्टीट्यूट, आपका VOOGLY इंस्टीट्यूट आप सबके लिए लेकर के आया है NIMHANS और UP NHM के लिए free of cost crash course. दोस्तों कोई फीस नहीं देना आपको और 100% नेक्स्ट लेवल एजुकेशन प्राप्त करेंगे आप मेरे साथ, साहू सर के साथ, VOOGLY इंस्टीट्यूट के साथ। याद रखिए दोस्तों, जो सीरीज हम लोग पढ़ने वाले हैं that will give you the extreme level knowledge education. तो प्यारे बब्बर शेरों, बने रहिएगा और इस क्रैश कोर्स का पूरा लुत्फ उठाइएगा और कर लीजिए साकार अपने सपनों को। तो प्यारे बच्चों, शुरुआत करता हूं। सबसे पहले याद रखना, एक है पेशेंट, एक है पेशेंट जो आपसे कह रहा है, क्या बोल रहा है? अरे वो कह रहा है कि मेरा दोस्त, मेरा दोस्त क्या बोल रहा है भाई? मेरा दोस्त मुझे अच्छा भी लगता है, मुझे अच्छा भी लगता है, अच्छा भी लगता है, और दोस्तों मुझे मेरा दोस्त पसंद भी नहीं है, मुझे मेरा दोस्त पसंद भी नहीं है। याद रखना बेटा, पसंद भी नहीं है। याद रखना, एक पर्सन है जो आपसे ऐसा बोल रहा है हॉस्पिटल के अंदर आके, NIMHANS के अंदर आकर के, और NIMHANS में जाना है ना तो NIMHANS जैसा बनना पड़ेगा भैया। तो NIMHANS में आकर के एक व्यक्ति आपसे बोल रहा है कि मेरा दोस्त सर मुझे पसंद भी नहीं है और मुझे पसंद भी है। बताओ उसको कौन सी प्रॉब्लम है? इस टर्म को क्या कहते हैं बेटा? सबसे पहला आंसर तो आपको इस बात का देना है, वो किस टर्म का जवाब क्या कहते हैं इसको। दोस्तों एक ही समय पर किसी व्यक्ति के माइंड के अंदर अगर दो बातें आ रही है ना प्यारे बब्बर शेरो, एक ही समय पे किसी पर्सन के माइंड में एक ही समय पर दो बातें अगर आती है तो ऐसी स्थिति को हम एम्बीवैलेंस कहते हैं। दोस्तों क्या कहते हैं? एम्बीवैलेंस। और एम्बीवैलेंस का मतलब मेरा दोस्त मुझे पसंद भी है और नहीं भी है, मतलब एक पल तो वो कहता है पसंद है और अगले ही पल कहता है I hate them, अगली, अगले पल बोल रहा है कि मुझे वो पसंद नहीं है। दोस्तों controversial things at a time in a single person's mind is known ambivalence. और ambivalence this is known as the clinical feature of the schizophrenia. तो दोस्तों कौन सी बीमारी है उस पर्सन को जो आपके पास आया है, तो दोस्तों उसको कौन सा डिसऑर्डर हो रहा है, कौन सा मेंटल प्रॉब्लम हो रहा है, उसको हो रहा है भैया schizophrenia. Schizophrenia is a very very most common disorder in the psychiatric. और याद रखना प्यारे बब्बर शेरो, निमहांस इसके बिना अधूरा है मेरे बेटा। यानी कि 10 क्वेश्चन आपको अगर पूरा पेपर बनता है, अगर किसी एग्जामिनर ने साइजोफ्रेनिया नहीं दिया तो फिर क्या दिया भैया, कुछ भी नहीं दिया। साइजोफ्रेनिया के 10 क्वेश्चन कम से कम एक एग्जाम के अंदर फिक्स होते हैं दोस्तों, और इसीलिए सबसे पहला टॉपिक आपका लिया। मैंने कहा प्यारे बब्बर शेरों कि वो बोल रहा है मुझे पसंद भी है और नहीं भी है, तो हो क्या रहा है उसके साथ? अरे उसका माइंड जो है ना बेटा वो स्प्लिट हो चुका है। स्प्लिट माइंड यानी माइंड का स्प्लिट हो जाना दोस्तों साइजोफ्रेनिया का मतलब होता है। तो यदि मैं आपसे बोलूं बेटा कि what is the literally meaning of the schizophrenia, तो याद रखो बेटा साइजो का मीन्स होता है split of mind. Split of mind क्या होता है बेटा? स्प्लिट ऑफ माइंड, मन का विकार, स्प्लिट ऑफ माइंड यानी कि दरार पड़ जाना। तो दोस्तों सोच के अंदर दरार पड़ जाना, यही साइजोफ्रेनिया की सबसे मोस्ट कॉमन पहचान होती है। Split of mind means patient के माइंड के अंदर एक ही समय पे दो सोच, दो तरह के थॉट्स आ रहे हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। एक तरफ उसका सोच पॉजिटिव है दोस्तों, दूसरी ही पल उसका सोच नेगेटिव है। तो जब किसी पर्सन के अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव सोच एक ही समय पे हो तो समझ जाना उसका माइंड क्या हो चुका है, फट चुका है दोस्तों, स्प्लिट हो चुका है, दरार आ चुका है। और ये केवल देखने को मिलता है साइजोफ्रेनिया के क्लाइंट्स के अंदर। अरे भाई बोलो बब्बर शेरो, बड़े सिंपल तरीके से पूरी साइकेट्रिक पढ़ाऊंगा, आनंद लेते रहना, लुत्फ लेते रहना, आनंद लेके सीखना, बढ़िया आराम से पानी की, ठंडे पानी की बोतल रख लो अपने पास मेरे शेर शेरनियों। आपके सिलेक्शन की जिम्मेदारी आपके बब्बर शेर की, तुम चिंता मत करो। जिस दिन तुम देने जाओगे ना निमहांस, उस दिन ये मान के चलो तुम मस्त हो जाओगे। तो स्प्लिट ऑफ माइंड याद रखिएगा प्यारे बब्बर शेरो, स्प्लिट ऑफ माइंड मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव। तो याद रखो प्यारे बब्बर शेरों की साइजोफ्रेनिया के केस में दो प्रकार के सिम्टम नजर आते हैं अपन को, दो प्रकार के सिम्टम नजर आते हैं। तो सिम्टम क्लिनिकल फीचर कितने प्रकार के बेटा? अरे दो प्रकार के क्लिनिकल फीचर नजर आएंगे, कुछ सिम्टम पॉजिटिव होंगे और कुछ नेगेटिव होंगे। तो सर कैसे होगा, एक ही साथ एक पर्सन के अंदर दोनों तरह की प्रॉब्लम आती है, पॉजिटिव सिम्टम भी आते हैं और नेगेटिव सिम्टम भी आते हैं। तो याद रखना पॉजिटिव उन सिम्टम्स को कहते हैं दोस्तों, they are more than normal. ऐसा कुछ भी आप उस क्लाइंट के अंदर नोटिस कर रहे हो जो नॉर्मल से थोड़ा ज्यादा है, तो this is consider as the positive symptom. ऐसा कुछ भी आप कंसीडर कर रहे हो low than the normal, then normal. दोस्तों जो आप देख रहे हैं पेशेंट के अंदर कि नॉर्मल से कुछ भी अगर कम है तो this is non negative symptom. Clear है दोस्तों? तो नेगेटिव सिम्टम की बात करूं तो जैसे कि पेशेंट एन हेडोनिया करके बैठा है, क्या करके बैठा है, सिर नीचे करके बैठा है भैया, कुछ भी जवाब नहीं दे रहा है। पेशेंट जब आपने पूछा तो उसका रेडियो बंद है, अरे उसका स्पीकर खुल ही नहीं रहा है, म्यूट होके बैठा है। तो ऐसी कोई भी चीज, ऐसा कोई भी सिम्टम बच्चों, एक क्वेश्चन अक्सर आ जाता है आपसे, केवल मात्र ये पूछा जाता है कि which of the following is a positive symptom of the schizophrenia या which of the following is the negative symptom of schizophrenia, ऐसा क्वेश्चन आ जाता है बेटा। तो याद रखना हमें क्या पहचानना है कि any behaviour below than normal it is the negative, any behaviour या थॉट या symptom that is more than normal it is the positive. तो दोस्तों जैसे पेशेंट को बहुत ही ज्यादा हेलुसिनेशन हो रहा है, अरे कोई साउंड नहीं है फिर भी साउंड आ रहा है बब्बर शेर को, तो गज्जू इसको कौन सी बीमारी है, साइजोफ्रेनिया है भैया। इसकी बातें नहीं कर रहे हैं फिर भी इसको बातें सुनाई दे रही है, यानी कि सस्पिशियस हो रहा है। तो गज्जू ये बड़ा हुआ बिहेवियर है भैया, तो इसका बड़ा हुआ यानी पॉजिटिव सिम्टम होगा कि नहीं होगा। अरे इसको डिल्यूशन हो रहा है भाई, डिल्यूशन हो रहा है, तो कौन सा सिम्टम कहलाएगा बेटा, ये ये पॉजिटिव सिम्टम कहलाएगा। तो साइजोफ्रेनिया के ऐसे symptom they are more than normal they consider the positive, और they are less than normal they consider the negative. Crystal clear हो गया है बब्बर शेरों, बात समझ में आ गई ना। अब मैं आपको बताता हूं कि अपन क्या-क्या करेंगे, कैसे इसको निकालेंगे NIMHANS को। तो YouTube की लाइव स्ट्रीमिंग क्रैश कोर्स है आपके लिए दोस्तों ये वाला, और UP NHM और NIMHANS के लिए चलेगा। और you get daily live classes, और टाइम रहेगा आपका साढ़े ग्यारह, आपको सबको पता है साढ़े ग्यारह बजे, और नौ बजे आपकी जो एमएसएन की सुपर लेक्चर सीरीज का NORCET का लेक्चर है वो कंटिन्यू रहेगा, एज it is रहेगा, इसमें कोई परिवर्तन नहीं है। दोस्तों एक टेस्ट देना है आपको रोज का, और इस टेस्ट का नाम है सफलता क्विज, और इसकी प्राइस जीरो है दोस्तों, कोई चार्जेस नहीं है। और टेस्ट में रोज की आपके पास पंद्रह क्वेश्चन साइकेट्रिक के रहेंगे और पंद्रह क्वेश्चन अदर सब्जेक्ट के रहेंगे, यानी कि ये तीस क्वेश्चन का पेपर रहेगा दोस्तों। अंडरस्टैंड। टेस्ट की वैलिडिटी एग्जाम तक रहेगी दोस्तों, ये कंप्लीट फ्री ऑफ कॉस्ट है। आगे की बात करते हैं तो दोस्तों याद रखना कंप्लीट फ्री क्रैश कोर्स साढ़े ग्यारह बजे MSN God father Sahu sir के साथ।
अब आपको यह बात करनी है प्यारे बच्चों कि NIMHANS सर कैसे निकालें, क्या पढ़ना चाहिए NIMHANS के लिए, सर कैसे निकाला जा सकता है सिलेक्शन। तो बेटा याद रखना उसका सिलेबस मैं आपको बता रहा हूं क्या क्या पढ़ना है आपको इन आने वाले 8-9 दिन के अंदर अंदर। तो सबसे पहले अपन कंप्लीट करेंगे साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स को दोस्तों, जो सबसे डिफिकल्ट पार्ट है साइकेट्रिक का, और अपन को आधे से ज्यादा 50% पेपर यहां से मिलेगा। ठीक है बेटा, यानी साइकेट्रिक के डिसऑर्डर जितने भी होते हैं ना, सबसे पहली प्रायोरिटी है यार। अगर डिसऑर्डर ही नहीं आते हैं तो क्या NIMHANS में नौकरी करेंगे अपन? यस और नो। तो डिसऑर्डर से लगभग 50% पेपर। दूसरा अपन पढ़ेंगे दोस्तों लीगल साइकेट्रिक, फॉरेंसिक या लीगल साइकेट्रिक। थर्ड अपन ईसीटी और साइकोथेरेपीज का लेक्चर पढ़ेंगे, जिसमें पूरी ईसीटी और साइकोथेरेपी से क्या आएगा ये बताएंगे। फिर एक लेक्चर पढ़ेंगे दोस्तों मेडिसिन ड्रग्स। अरे अगर आपको नहीं पता कौन सी दवाइयां चलती है साइकेट्रिक के अंदर तो कैसे निकालोगे भैया NIMHANS, याद रखना। फिर अपन पढ़ेंगे दोस्तों न्यूरोलॉजी, और न्यूरोलॉजी के लिए एक इंपॉर्टेंट सूचना है आप सबके लिए, यूट्यूब पर आपके NIMHANS में एक प्लेलिस्ट बना दी जाएगी जिसमें केवल मात्र दोस्तों इसी के लेक्चर मैं इंक्लूड कर दूंगा, क्योंकि न्यूरोलॉजी का कंप्लीट 20 क्लासें मैं पढ़ा चुका हूं NORCET में, वही सेम क्लासों में से क्वेश्चन आएंगे। याद रखना ये 20 की 20 क्लासें टिप्स पे रट लेना आप दोस्तों, एक दिन में चाहे 5 क्लासें याद करना या आपकी क्षमता पर डिपेंड है। इसका एक प्लेलिस्ट आज बन जाएगा और आपके NIMHANS का जो फोल्डर बन रहा है, प्लेलिस्ट बन रहा है, उसमें ऐड हो जाएगा। दोस्तों बेसिक्स ऑफ जनरल NURSING का एक लेक्चर लेंगे, 6 क्लासें अपन लेंगे एमसीक्यूज पर जो साइकेट्रिक में एमसीक्यू रहेंगे, और बेसिक ऑफ सोशियो और साइकोलॉजी पर एक लेक्चर लेने वाले। ये आपको पढ़ना ही पढ़ना है दोस्तों अगर आप NIMHANS के अंदर सिलेक्शन लेना चाहते हो ना। तो प्यारे बच्चों ये सिलेबस है आपके सामने आज पूरा डिस्क्लोज कर दिया है मैंने कि NIMHANS कैसे निकलेगा और सर मुझे क्या-क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, और यही पैटर्न से मैं आपको ये 9 दिन तक तैयारी करवाऊंगा दोस्तों। 9 दिन के नौरता है, ये नवरात्रा है, और 9 दिन के नवरात्रा में हम नर्सिंग ऑफिसर बन के दिखा देंगे। अगर साहू सर साथ हैं तो सब संभव है। ये गिठान बांध लेना, आप अपनी जहन में उतार लेना कि जब सर ने मार्कर उठा लिया ना, या तो सर उठाते नहीं है और उठा लिया ना मतलब पूरा एग्जाम का पोस्टमार्टम होगा, पक्की बात है। आगे बात करता हूं दोस्तों, पहला क्वेश्चन आया है आपके पास, person who laugh at 1 minute and cries the next minute without any clear stimuli is said to have. एक पर्सन जो पहला, पहले मिनट, पहले पल तो हंसता है और अगले ही पल रोने लग जाता है, तो इसको किस टर्म के नाम से जाना जाता है दोस्तों? इनकॉन्ग्रुएंट अफेक्ट, यूफोरिया, लेबाइल अफेक्ट या स्प्लिट पर्सनालिटी, क्या कहा जाता है? जवाब दो बेटा प्यारे बब्बर शेरो, बोलो भाई।
दोस्तों याद रखना, जब एक पर्सन एक पल हंसता है और अगले ही पल रोता है तो ऐसा बिहेवियर इसका कहलाता है लेबाइल इफेक्ट। तो this is the emotional instability. दोस्तों अगर मुझसे ये क्वेश्चन इस तरह से पूछता इमोशनल इनस्टेबिलिटी, क्या कहता है? इमोशनल इनस्टेबिलिटी, यानी कि patient just expressing the pathological emotions. याद रखना दोस्तों, पैथोलॉजिकल इमोशंस का प्रेजेंट होना क्या कहलाता है दोस्तों? लेबाइल इफेक्ट कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? लेबाइल इफेक्ट कहलाता है। कभी खुशी कभी गम, यस और नो। बेटा कंप्लीट बात समझ में आ गई है तो याद रखना labile effect that is the pathological expression of the emotions. Emotions बोले तो लाफ्टर, क्राइंग, अंडरस्टैंड बेटा, लाफ्टर होगा, क्राइंग होगा, इमोशन होगा, स्माइल होगा। अरे भाई बोलो, पेशेंट है और पेशेंट हा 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 हंस रहा है, अगले ही पल रोने लगा और चुपचाप से भीनी भीनी स्माइल कर रहा है बिना किसी कारण के, बिना किसी क्लियर स्टिमुलाई के हंस रहा है। तो they all are known as the labile effect. Labile effect को आजकल एक क्वेश्चन आएगा बेटा, याद रखना, लेबाइल इफेक्ट को आजकल लेबाइल इफेक्ट के नाम से नहीं जानते हैं, एक डिसऑर्डर की कैटेगरी में डाल दिया गया इसको दोस्तों। और क्या कहने लगे इसको? आई ई ई डी। क्या कहने लगे? आई ई ई डी कहने लगे दोस्तों। याद रखना क्या कहा जाने लगा इसको, लेबाइल इफेक्ट को प्रेजेंटली आजकल किस नाम से जानते हैं साइकेट्रिक के अंदर? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा यहां से, याद रखना इसे कहते हैं दोस्तों involuntary expression of emotional disorder. Involuntary emotional expression disorder क्या कहा जाता है लेबाइल इफेक्ट को? अफेक्ट मतलब होता है इमोशन। तो प्यारे बच्चों क्या बोला जाता है आज प्रेजेंटली इसको नई कैटेगरी में डिफाइन कर दिया गया और कहा जाने लगा I E E D, involuntary emotional expression disorder का एग्जाम्पल बताओ तो कहना है कि just this is the labile affect. Crystal clear हो गया है बेटा अरुणा देवी, यस और नो कंप्लीट है क्या? पैक कर दूं यहां तक, आगे बढ़िएगा मेरे बब्बर शेरो। दूसरा question, what are the gold standard या प्राइमरी या हॉलमार्क सिम्टम पूछा गया है। Gold standard symptom of schizophrenia except, दोस्तों कौन सा साइजोफ्रेनिया का गोल्ड स्टैंडर्ड सिम्टम नहीं है? जवाब दीजिए। Affect, ambivalence, autism, associated looseness and anhedonia. What is the correct answer in this question guys?
प्यारे बच्चों याद रखना, हमसे क्वेश्चन कर रहा है एक्सेप्ट वाला, तो हमें आइडेंटिफाई करना है साइजोफ्रेनिया के फोर ए सिम्टम्स को। तो प्यारे बब्बर शेरो याद रखना, affect, ambivalence, autism, associated looseness, these are the four A symptom of schizophrenia, four A symptom of schizophrenia. और साइजोफ्रेनिया के इन फोर ए सिम्टम्स को ही प्राइमरी या हॉलमार्क सिम्टम कहते हैं दोस्त, या गोल्ड स्टैंडर्ड सिम्टम इन्हें कहा जाता है। देने वाले साइंटिस्ट का नाम था बेटा यूजन ब्लूलर। क्या नाम था? यूजन ब्लूलर नाम के साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये चार ए सिम्टम दिए थे, फोर ए सिम्टम दिए थे। यस और नो बेटा? तो ब्लूजन याद रखना, यूजन ब्लूलर। और कौन से फोर ए सिम्टम है? तो अफेक्ट में चेंज होता है, पेशेंट को एम्बिवेलेंस होता है, यानी दो कंट्रोवर्शियल सोच आते हैं, अच्छा भी है और बुरा भी है, ऐसा सोच उसके अंदर पैदा होता है। ऑटिज्म होता है पेशेंट को, एसोसिएटेड लूजनेस रहता है। तो these are four A symptom of the schizophrenia given by the Eugen Bleuler. Scientist की बात आई, याद रखिए दोस्तों, साइंटिस्ट की बात आई इसलिए साइंटिस्ट की कुछ बातें करना चाहूंगा आपसे। सबसे पहला क्वेश्चन सुनो, फर्स्ट साइकेट्रिस्ट का नाम बताओ भाई, सबसे पहला साइकेट्रिस्ट कौन था? तो याद रखना प्यारे बब्बर शेरों, क्या जवाब देना है? Anyone know about this? Who was the first psychiatrist? पहला साइकेट्रिस्ट कौन था दोस्तों? तो याद रखना सबसे पहला साइकेट्रिस्ट था दोस्तों एमिल क्रेपलान। क्या नाम था? Emil Kraepelin. Yes or no? Emil Kraepelin was the first psychiatrist. Yes or no? Emil Kraepelin was the first psychiatrist. Crystal clear हो गया है प्यारे बच्चों? यस और नो? अरे भाई बोलो बच्चों, बब्बर शेरो, फर्स्ट साइकेट्रिक आंसर क्या देना है आपको? Emil Kraepelin. अंडरस्टैंड? दूसरी बात करता हूं प्यारे बब्बर शेरो, याद रखना मॉडर्न साइकेट्रिक के फादर किसको कहा जाता है? Who was the father of modern psychiatrist? Modern psychiatric के फादर किसे कहते हैं? तो प्यारे बब्बर शेरों क्या जवाब दोगे अब आप? Who is the father of modern psychiatry? Modern psychiatric के फादर किसे कहेंगे दोस्तों? तो याद रखना फिलिप पिनेल को कहा जाएगा। किसे कहा जाएगा दोस्तों? फिलिप पिनेल को मॉडर्न साइकेट्रिक के फादर बोला जाता है बेटा। और अगला मेरा क्वेश्चन हो अगर आपसे कि अमेरिकन साइकेट्रिक के father of American psychiatry, father of American psychiatry, तो अमेरिकन साइकेट्रिक के फादर किन्हें बोला जाता है दोस्तों? याद रखना बेंजामिन रुश को कहा जाता है। किसे कहा जाता है दोस्तों? बेंजामिन रुश को कहा जाता है father of modern psychiatry. Star लगा लेना, तीन साइंटिस्ट ही बता रहा हूं केवल मात्र।
तीनों साइंटिस्ट जो हैं दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है। यस और नो बेटा, <coughs> क्रिस्टल क्लियर है बात यहां तक? बोलो भाई, फोर ए सिम्टम किसने दिए थे? तो याद रखो यूजन ब्लूलर वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने फोर ए सिम्टम बताए थे साइजोफ्रेनिया के। क्रिस्टल क्लियर हो गया है बेटा। आगे बात करता हूं बब्बर शेरो, याद रखना कौन से साइकेट्रिक में मैं बात करूं अगर डिसऑर्डर्स की, तो याद रखना विच न्यूरोट्रांसमीटर में responsible for causing the schizophrenia. दोस्तों कौन सा न्यूरोट्रांसमीटर है जो साइजोफ्रेनिया कॉज करता है? पहला सेरोटोनिन, एसिटाइलकोलिन, डोपामिन या adrenaline. What answer you will put in your exam? Which of the following neurotransmitter causing the schizophrenia guys? अगर मात्र अगर आपका ऑप्शन एग्जाम के अंदर ये आते हैं तो सबसे पहला प्रायोरिटी आंसर होगा दोस्तों, फर्स्ट आंसर हमारा जाएगा डोपामिन। लेकिन जब डोपामिन एग्जाम के अंदर नहीं दिया है, अगर माना डोपामिन ऑप्शन में नहीं है, तो फिर सेकंड चॉइस आंसर आपको देना है दोस्तों सेरोटोनिन। क्या देना है बेटा? सेरोटोनिन आपका सेकंड चॉइस आंसर होगा। सेरोटोनिन भी अगर ऑप्शन में नहीं होगा ना बेटा, तो थर्ड ऑप्शन आपको याद होना चाहिए और थर्ड चॉइस आंसर होता है नोर एपिनेफ्रिन। कौन सा बेटा? नोर एपिनेफ्रिन का लेवल। लेकिन यदि अगर नोर एपिनेफ्रिन भी नहीं हो तो फोर्थ चॉइस भी आपको याद होना चाहिए बेटा। फिर हम आंसर कर देंगे गाबा। क्या आंसर कर देंगे बेटा? गाबा। तो कौन से चार न्यूरोट्रांसमीटर ऐसे बताने हैं आपको जो साइजोफ्रेनिया कॉज कर सकते हैं? तो याद रखो बेटा, डोपामिन साइजोफ्रेनिया कॉज करता है मोस्ट कॉमनली। मोस्ट कॉमनली अगर पूछूंगा तो डोपामिन जवाब जाएगा। यदि अगर मैं पूछूं ओवरऑल बताओ तो डोपामिन आपका आंसर होगा, सेरोटोनिन आपका आंसर होगा, नॉरएपिनेफ्रिन होगा बेटा, और गाबा आपका आंसर जाएगा। क्रिस्टल क्लियर है ना? तो डियर स्टूडेंट याद रखना, अब आती है बात कि sir what is the mental health, mental health क्या होता है? यदि मैं आपसे एक सिंपल सा सवाल पूछ लेता हूं कि सर मेंटल हेल्थ हम किसे बोलेंगे, मेंटल हेल्थ भैया किसको बोलोगे? तो याद रखना बेटा कि right thinking about self, right thinking about others and right thinking about the environment, this is non mental health. एक पर्सन जो खुद के बारे में सोच सकता है कि मुझे जॉब लगना है, एक पर्सन जो दूसरों के बारे में अच्छा सोचता है और अपने एनवायरमेंट के बारे में अच्छा सोचता है, बेटा इसी को हम कहते हैं मेंटल हेल्थ। अंडरस्टैंड? यदि अगर पर्सन का जो, अ, बैलेंस है, एनवायरमेंट और उसका माइंड का जो बैलेंस है, balance is disturb between the environment and the mind. दोस्तों एनवायरमेंट एंड माइंड का बैलेंस यदि डिस्टर्ब हो जाता है तो this condition is known as the schizophrenia या mental illness. Understand guys, clear है? अब आता है बेटा साइजोफ्रेनिया का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि सर इसका क्राइटेरिया क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या होगी, इसका मीनिंग क्या होगा। तो मीनिंग में अभी हमने कहा कि ब्रेन के अंदर स्प्लिटिंग हो जाना, स्प्लिटिंग हो जाना मतलब एक ही पर्सन में एक ही समय पर दो तरह की बातें आना।
यानी आधा माइंड पॉजिटिव है, आधा माइंड नेगेटिव है। दोस्तों ऐसा अगर होता है तो वो साइजोफ्रेनिया का पेशेंट है। प्यारे बब्बर शेरों, मैंने कहा कि व्हाट इज द डेफिनेशन या फिर diagnostic criteria of the schizophrenia, this is very very most important question बेटा, मार्क कर लेना। दो और मोर ऑफ द पॉजिटिव या negative symptom for a person diagnose as the schizophrenia. तो याद रखना किसी भी पर्सन के अंदर ये क्वेश्चन आप मार्क कर लो अपनी डायरी में, आ जाएगा क्वेश्चन एग्जाम के अंदर। बेटा मैंने कहा दो या दो से ज्यादा या दो से ज्यादा पॉजिटिव या फिर नेगेटिव सिम्टम्स का कम से कम छह महीने से किसी के अंदर उपस्थित होना साइजोफ्रेनिया कहलाएगा। ऐसा नहीं है कि किसी में आठ दिन से कुछ ऐसा हो रहा है और आप उसको साइजोफ्रेनिया डायग्नोस कर दोगे। तो डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया आपको पता होना बहुत कंपलसरी है बेटा, वरना आप जो है प्रॉपर नॉलेज के साथ एग्जाम देने नहीं जाओगे तो आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। यानी कि आप सही आंसर नहीं करोगे ना तो ये मान के चलो बेटा कि आपको अधूरे ज्ञान के साथ एग्जाम में नहीं जाना है, आपको प्रॉपर नॉलेज के साथ में एग्जाम में जाना है। क्रिस्टल क्लियर हो गया है बेटा। <clears throat> अब मैं बात करता हूं बच्चों आपसे कि जो डिसऑर्डर होते हैं साइकोसिस और न्यूरोसिस दो प्रकार के होते हैं। एक साइकोसिस होते हैं और एक होते हैं दोस्तों न्यूरोसिस। किस प्रकार के? न्यूरोसिस। तो दो प्रकार के डिसऑर्डर साइकेट्रिक के अंदर पढ़ा जाता है बेटा, एक साइकोसिस होता है और एक होता है न्यूरोसिस। क्या एनीवन नो अबाउट दिस? पिछला क्वेश्चन मैंने बहुत इंपॉर्टेंट मार्क किया है बेटा, और अगर आपसे मैं पूछूं कि what is the difference in the साइकोसिस और न्यूरोसिस, दोनों के अंदर क्या अंतर होता है, तो आप क्या जवाब देंगे बेटा? न्यूरोसिस किसे कहते हैं? प्यारे बब्बर शेरो याद रखना, अगर पेशेंट सेल्फ कॉन्शियस है तो वो कहलाता है न्यूरोसिस, और अगर पेशेंट सेल्फ कॉन्शियस नहीं है तो वो कहलाता है बेटा साइकोसिस। याद रखना मैंने क्या पूछा आपसे कि अगर पेशेंट के अंदर इंसाइट प्रेजेंट नहीं है बेटा, इंसाइट कहते हैं सेल्फ अवेयरनेस, इंसाइट अगर प्रेजेंट है तो वो कहलाएगा साइको, एब्सेंट है तो वो कहलाएगा बेटा साइकोसिस, और यदि अगर किसी के अंदर इंसाइट प्रेजेंट है तो वो कहलाएगा बेटा न्यूरोसिस। तो याद रखना इंसाइट के आधार पर साइकोसिस एंड न्यूरोसिस को, साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स को दो कैटेगरी में हमने कैटेगराइज किया है बेटा। जिन को क्लाइंट्स को ये नहीं पता, जैसे आप उससे कहें कि रोज नहाना चाहिए, वो कह रहा है कि क्या होता है नहाने से, उसको अंडरस्टैंडिंग नहीं है। या उससे आप कह रहे हैं कि कैरियर में पढ़ाई करना चाहिए, कैरियर बनाना चाहिए, जॉब लगना चाहिए, और वो कह, वो इस बात को समझता ही नहीं है, मतलब उसको ये नहीं पता कि मेरे लिए अच्छा क्या है, मेरे लिए बुरा क्या है। अगर किसी पर्सन के अंदर खुद के अंदर इंसाइट नहीं है ना दोस्तों, तो याद रखना दैट इज इंडिकेटिंग द साइकोसिस, और इंसाइट अगर प्रेजेंट है तो this is indicating the neurosis. तो आप बताइएगा आप मुझे साइजोफ्रेनिया जो है वो साइकोसिस है कि न्यूरोसिस है? Present your answer, put your answer guys. तो schizophrenia is a type of the, schizophrenia is a type of the साइकोसिस। तो दोस्तों साइजोफ्रेनिया क्या है बेटा? साइजोफ्रेनिया एक प्रकार का साइकोसिस है। क्या है बेटा? साइकोसिस है। यस और नो, पहला क्वेश्चन मार्क करो यहां से, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब दोस्तों दो प्रकार की कंडीशन में एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने जो न्यूरोलॉजिकल साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स हैं दोस्तों, साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स को दो कैटेगरी में कैटेगराइज कर दिया था। कौन थे वो साइंटिस्ट जिन्होंने पूरे साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स को, याद रखना दोस्तों, दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया था? ऐसे साइंटिस्ट थे दोस्तों जिनका नाम था, जिन्होंने बताया कि जो साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स है ना, उन साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स को हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर देंगे बेटा। एमिल क्रेपलन जो फर्स्ट साइकेट्रिस्ट थे, इन्होंने कहा था साइजोफ्रेनिया को, याद रखना बेटा कि एक ऐसे साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स होते हैं जिनको हम कंटिन्यूस डिसऑर्डर कहते हैं, दूसरे साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स थे जो एपिसोडिक होते हैं। अंडरस्टैंड बेटा? तो याद रखना जो साइकेट्रिक के अंदर ये साइजोफ्रेनिया है ना, ये कंटिन्यूस डिसऑर्डर है, यानी कि इसके केस में पेशेंट के अंदर जो सिम्टम है वो हमेशा हमेशा के लिए रहेंगे, ट्रीट नहीं होंगे। लेकिन याद रखना बेटा, जो हम पढ़ेंगे बाइपोलर डिसऑर्डर, तो बाइपोलर डिसऑर्डर एपिसोडिक होते हैं, यानी कि कभी इसके अंदर पेशेंट का बिहेवियर चेंज होता रहता है, कभी सिम्टम चले भी जाते हैं। लेकिन schizophrenia is a condition in which the disorder symptom will be present in all time in the patient. This is called as the continuous psychiatric disorder. Understand बेटा? तो आइएगा बात करता हूं अब आपको कि साइजोफ्रेनिया के क्लिनिकल फीचर्स के बारे में। तो याद रखना बेटा, पॉजिटिव सिम्टम कौन से होंगे और नेगेटिव सिम्टम कौन से होंगे, डिटेल में समझ लीजिएगा, इज वेरी इंपॉर्टेंट। दोस्तों excessive distortion of the normal functions, see the disorganised thinking और डिसऑर्गेनाइज्ड बिहेवियर। एक पर्सन जिसका एक्सेस या डिसऑर्गेनाइज्ड नॉर्मल फंक्शन हो रहे हैं, नॉर्मल फंक्शन बढ़ चुके हैं, तो मैंने अभी आपको बोला था कि when the anything in the patient more than normal तो उसको अपन पॉजिटिव कहेंगे, या anything less than the normal तो उसको अपन नेगेटिव बोलेंगे। क्लियर हो गया बेटा? तो याद रखना पेशेंट का जो बिहेवियर है that is excessive to the normal, this is positive. Dear student, disorganised thinking, this is the positive. Disorganized behavior, this is the positive. Dear student, delusion, this is the positive. Fixed false belief without external stimuli. बिना किसी एक्सटर्नल स्टिमुलाई के भी पेशेंट के अंदर अगर फिक्स बिलीफ है तो this is known as the delusion. बेटा जब क्लाइंट आपसे ऐसा कह रहा है कि नहीं मैं नहीं मान सकता, आपने मेरे खाने के अंदर पॉइजन मिक्स कर दिया है, तो याद रखना, या वो ये कहता है कि वहां, आ, आ, मंदिर जाने से आ, जो आ, कैंसर है वो ठीक हो जाता है, मानने को तैयार नहीं है। आप उससे कह रहे दवाइयां खा लो, नहीं दवाइयां नहीं खाएगा वो, वो किसी ऐसे बाबा को जानता है जिसके यहाँ जाने से और माथा टेकने से बीमारी सही हो जाती है। ऐसा उसके अंदर फॉल्स बिलीफ है और फिक्स है, लोगों के समझाने पर भी नहीं बदला जा रहा, नहीं बदला जा सकता है। तो ऐसी स्थिति को डिल्यूशन कहते हैं दोस्तों। और डिल्यूशन पहला क्वेश्चन याद रखना, फॉल्स फिक्स बिलीफ को क्या बोलते हो बेटा? डिल्यूशन कहते हैं। और डिल्यूशन किसका, कैसा सिम्टम है? तो साइजोफ्रेनिया का सिम्टम है बेटा। और साइजोफ्रेनिया के अंदर कैसा सिम्टम है? तो पॉजिटिव सिम्टम है। तीनों क्वेश्चन क्लियर हो गए हैं। याद रखना बेटा, हेलुसिनेशन प्रेजेंट होगा इस false sensory perception without external stimulus. तो याद रखना साइजोफ्रेनिया के कोई दो पॉजिटिव सिम्टम बताओ तो आंसर जाएगा डिल्यूशन और हेलुसिनेशन। फॉल्स फिक्स बिलीफ को हम डिल्यूशन कहते हैं बेटा, लेकिन याद रखना विदाउट स्टिमुलाई अगर पेशेंट रिकॉग्नाइज कर रहा है कि उसको उसके दादाजी जिनकी डेथ दो तीन साल पहले हो गई है उसकी आवाज सुनाई दे रही है, वो उनसे बात करने आते हैं, या उसको ऐसा लग रहा है कि मुझे माउथ के अंदर खट्टा कड़वा टेस्ट आ रहा है, चाहे कुछ खिलाया ही नहीं है फिर भी टेस्ट आ रहा है, तो याद रखना बेटा उसे किसी भी प्रकार का डिल्यूशन, सबसे ज्यादा ऑडिटरी डिल्यूशन मोस्ट कॉमन होता है। अंडरस्टैंड? क्रिस्टल क्लियर हो गया है ना? तो delusion and hallucination they are the positive symptom in the schizophrenic patient. अब आइए बात करता हूं बेटा डिसऑर्गेनाइज्ड, डिसऑर्गेनाइज्ड थिंकिंग और डिसऑर्गेनाइज्ड बिहेवियर। अब इसके बाद ही हम डिटेल में बात करेंगे इन दोनों पर कि कौन-कौन से वो बिहेवियर होंगे पेशेंट के जो डिसऑर्गेनाइज हो जाते हैं और कौन-कौन सी वो थिंकिंग्स होंगी जो डिसऑर्गेनाइज हो जाती है। दोस्तों आइए नेगेटिव सिम्टम्स की बात करता हूं बेटा, तो डिक्रीज और less of the normal function. किसी भी पर्सन को मैंने कहा है कि साइजोफ्रेनिक पेशेंट है, if the client's behaviour और एनीथिंग लेस देन नॉर्मल, नॉर्मल से कम अगर आ रहा है ना, तो उसे क्या कहते हैं बेटा, उसे कहते हैं अपन नेगेटिव सिम्टम। तो कौन-कौन से नेगेटिव होंगे ध्यान से देखो। अफेक्ट उसका फ्लैटनिंग, यानी कि no emotion, no emotion, understand, decrease range और इंटेंसिटी ऑफ द इमोशन। याद रखना बेटा, affect flat, flat affect, affect का मतलब होता है इमोशन, अफेक्ट का मतलब होता है इमोशन, और इमोशन अगर फ्लैट हो गए हैं या डिक्रीज हो गए हैं तो you will notice this condition in the schizophrenia. Understand? तो साइजोफ्रेनिया के क्लाइंट्स के अंदर आपको ये नजर आएगा बेटा। दूसरी बात कह रहा हूं, एलोजिया, डिक्रीज फ्लुएंसी या प्रोडक्शन ऑफ द थॉट्स या स्पीच। अलोजिया का मतलब होता है दोस्तों कि पेशेंट के अंदर स्पीच या फ्लुएंसी नहीं है, तो ऐसा आपको देखने को मिलेगा साइजोफ्रेनिया के क्लाइंट्स के अंदर। स्पीच का एब्सेंट होना क्या कहलाता है बेटा? अलोजिया। अंडरस्टैंड? एम्बिवेलेंस यानी कि indecisive because of the strong opposite feelings. अभी मैंने आपको समझाया था लेक्चर शुरू करते टाइम ही कि एक क्लाइंट आया है NIMHANS के अंदर।
और आते ही आपको बोल रहा है कि मेरा दोस्त जो है बहुत खराब है, और थोड़ी देर बाद आपसे फिर बोला दस मिनट बाद कि मेरा दोस्त मुझे बहुत पसंद है। तो एक ही पर्सन के अंदर दो अपोजिट कंट्रोवर्शियल थिंकिंग्स का पाया जाना एम्बीवैलेंस कहलाता है। और एम्बीवैलेंस साइजोफ्रेनिया के फोर ए सिम्टम्स में से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है। दूसरा मैंने बताया बेटा अफेक्ट, तो दूसरा साइजोफ्रेनिया का फोर ए सिम्टम का पार्ट है अफेक्ट, और दूसरा है बेटा फर्स्ट है एम्बीवैलेंस। अंडरस्टैंड दोस्तों? मैंने कहा एनहेडोनिया, अरे भाई बब्बर शेरो, inability to experience the pleasure. मैंने कहा कि वो आप सब पार्टी कर रहे हो और आप सब पार्टी कर रहे हो, और दोस्तों मैंने आपसे बोला कि हमारे बीच में एक ऐसा पर्सन है जो पार्टी करने हमारे साथ आया है, लेकिन सब तो पार्टी एंजॉय कर रहे हैं और वो सिर गर्दन को नीचे करके बैठा है ना, तो भैया वो भी किसका फीचर है? साइजोफ्रेनिया का फीचर है। याद रखना आपका पेशेंट ऐसे बैठा है, समझना बॉडी के एक्सप्रेशन से समझना बेटा, याद रखना और कोशिश करना दिमाग में रिटर्न हो जाए बात। आप जब पार्टी एंजॉय कर रहे हो सब लोग, और जो साइजोफ्रेनिक पर्सन है वो सिर नीचे करके बैठा है, यानी बहुत प्लेजरेबल एनवायरनमेंट के अंदर भी उसको प्लेजर नहीं आ रहा है, सिर डाउन करके बैठा है, हेड डाउन करके बैठना क्या कहलाता है बेटा? Anhedonia. Anhedonia, an means absence of the pleasure, absence of the pleasure. Understand guys? दूसरी बात मैंने बोला कि साइजोफ्रेनिक पेशेंट है भैया, तो उसको कभी कहता पार्टी बहुत अच्छी लगती है, कभी कहता I hate parties, I hate parties, कभी कहता I like parties. यानी कि क्या है उसके अंदर एम्बीवैलेंस आ रहा है, दो सोच आ रहे हैं, एक ही स्टिमुलस, एक ही सोर्स के लिए दो सोच आ रहे हैं, पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी। और मैंने अभी आपको सिखाया कि साइजोफ्रेनिया क्या है, स्प्लिट ऑफ माइंड, यानी माइंड के दो हिस्से हो जाना। बेटा एक पार्ट पॉजिटिव सोच रहा है, एक पार्ट नेगेटिव सोच रहा है, तो आधा माइंड पॉजिटिव है आधा नेगेटिव है। This is observe in case of only the schizophrenia. Understand बेटा? मैंने कहा आपसे अफेक्ट नहीं है उसके अंदर, लेबाइल अफेक्ट। लेबाइल अफेक्ट मतलब क्या बोल रहा हूं, कभी तो हंसता है, कभी स्माइल करता है, कभी वो रोता है, कभी वो लाफ्टर करता है। तो इस तरह का जो अफेक्ट डिस्टर्बेंस होता है that is also present in case of the schizophrenia. तो लेबाइल इफेक्ट इसका नेक्स्ट एग्जांपल होगा। क्लियर हो गया है बेटा? अलोजिया, आपने कहा कि भाई आप कहां से पढ़े हो, कहां से आए हो, क्यों आए हो, क्या क्या पर्पस है आपका यहां आने का, तो पेशेंट आपको कुछ जवाब ही नहीं दे पा रहा है, ना वो बोल रहा है, ना एक्सप्रेस कर रहा है, ना जवाब दे रहा है, यानी कि no thoughts and speech, this is the alogia. Dear student, avolition यानी कि avolition means unable to इनिशिएट या persist a goal directed behaviour. कभी भी आप उसको ये बोलेंगे कि भैया तुझे NIMHANS के अंदर जॉब लगना है, तुझे एफर्ट्स करना है, तुझे पढ़ाई करना है, तुझे कुछ बनना है, उन चीजों में वो कोई इंटरेस्ट नहीं लेगा। यानी गोल डायरेक्टेड बिहेवियर की नहीं पाई जाना, गोल डायरेक्टेड बिहेवियर का एब्सेंट होना भी साइजोफ्रेनिया का सिम्टम होता है। तो कौन-कौन से नेगेटिव सिम्टम होते हैं दोस्तों? अवोलिशन होता है, एनहेडोनिया होता है, एम्बिवेलेंस होता है, अलोजिया होता है और अफेक्ट होता है। क्रिस्टल क्लियर हो गया है बेटा? पॉजिटिव और नेगेटिव सिम्टम्स क्लियर होंगे सब लोगों के। बोलो भाई बब्बर शेरो, अरे भाई बोलो मेरे बब्बर शेरो, आगे बढ़ूं क्या? अरे बोलूं क्या बेटा, आगे बढ़ू ना? I hope you understand everything. Lock कर दूं क्या यहां तक? जब तक आप नहीं बोलोगे तब तक मैं आगे नहीं बढ़ूंगा, नहीं बढ़ूंगा, नहीं बढ़ूंगा, नहीं बढ़ूंगा। आप कह दोगे ना सर लॉक कर दो, समझ में आ चुका है, फिर आगे बढ़ूंगा। अंडरस्टैंड? वेरी गुड, शाबाश। याद रखना न्यूरोलॉजिकल इंपेयरमेंट्स में कौन-कौन से न्यूरोलॉजिकल इंपेयरमेंट, तो most are the positive symptom. दोस्तों साइजोफ्रेनिया के मोस्ट ऑफ जो पॉजिटिव सिम्टम होते हैं they are due to the neurological impairment. <clears throat> तो न्यूरोलॉजी की पूरी यूनिट पढ़ा चुका हूं बेटा, 20 लेक्चर हैं और 20 के 20 लेक्चर आपको पूरे कंप्लीट कर लेना NIMHANS तक। अंडरस्टैंड? न्यूरोलॉजी मैंने पहले ही कंप्लीट करवा दिया है सुपर लेक्चर सीरीज में, कंप्लीट कर लेना सारे बेटा जितने भी NIMHANS देने जाओगे। उससे बेहतरीन लेक्चर आपको पूरी यूट्यूब में कहीं नहीं मिलेंगे, ये मेरा वादा है आपसे। एक बार खोल के जरूर देखना आप, और खोल के अगर तुमने देख लिया है ना, एक भी लेक्चर खोल लेना, कोई सा भी लेक्चर, और गलती से खोल लिया है ना, तो ये मेरा वादा है आप हमेशा VOOGLY को ही पढ़ोगे और VOOGLY को ही प्रेफर करोगे। डिसऑर्गेनाइज थिंकिंग और डिसऑर्गेनाइज बिहेवियर। दोस्तों अब अपन को दो बातों के बारे में जानना है, जो थिंकिंग से रिलेटेड डिसऑर्गेनाइजेशन पेशेंट में होगा और जो बिहेवियर से रिलेटेड डिसऑर्गेनाइजेशन होगा। आइए समझते हैं। सबसे पहली बात करता हूं दोस्तों डिसऑर्गेनाइज थिंकिंग से रिलेटेड बातें। कौन सी डिसऑर्गेनाइज थिंकिंग है, यानी पेशेंट के थिंकिंग से रिलेटेड वो कौन-कौन से डिसऑर्डर है या कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स है दोस्तों जो साइजोफ्रेनिया के पेशेंट में पाई जाती है। तो साइजोफ्रेनिया के पेशेंट की सोच में, थिंकिंग में क्या-क्या एबनॉर्मलिटीज आती है, आइए इस पर डिटेल से चर्चा करते हैं। बेटा सबसे पहला थिंकिंग का पैटर्न की बात करूं एक तरफ, दूसरी तरफ उसकी डेफिनेशन की बात करूंगा। अंडरस्टैंड? तो पहला याद रखना concrete thinking, lack of the abstraction. प्यारे बब्बर शेरो, जिस बात को हम बहुत एब्स्ट्रैक्शन के साथ, संदर्भ के साथ सोचते हैं ना, ये वैसा नहीं सोचता है। मतलब इसके अंदर जो सोच होती है वो कैसी होती है बेटा? कंक्रीट थिंकिंग होती है, जिसका कोई मतलब नहीं है। यानी इसके जो सोच होंगी ना वो कैसी होंगी बेटा?
यूजलेस। अंडरस्टैंड? तो यानी कि इसकी थिंकिंग का कोई मतलब नहीं होगा। तो थिंकिंग का पैटर्न कैसा होता है साइजोफ्रेनिया वालों का? बेटा क्या कहना है कि सर इनका सोच कंक्रीट टाइप का होता है। इनकी सोच में क्या नहीं होता है सर? इनकी सोच में एब्स्ट्रैक्शन नहीं होता है, इनकी सोच में कोई संदर्भ नहीं होता है, कोई मीनिंग नहीं होता है, लिटरली उसका कोई उपयोग नहीं है। क्रिस्टल क्लियर हो गया है मेरे बब्बर शेरो? अरे भाई बोलो, तू जीतेगा ये मैंने ठानी है, तू पढ़ता रहे बस ये अपनी कहानी है, और पढ़ता रहेगा तो जरूर सक्सेस होगा। इनकी सोच में होती है दोस्तों सरकमस्टेंशियलिटी। सरकमस्टेंशियलिटी यानी कि detailed long discussion about a topic. याद रखना, गलती से अगर आपने इनसे कुछ पूछा ना तो कई बार ये लोग क्या करने लग जाते हैं, टॉपिक के इर्द गिर्द घुमाना शुरू कर देते हैं, गोल गोल घुमाते जाओ। अच्छा, आपने वो देखी थी एक सलमान खान की मूवी आई थी, उसमें वो ऐसे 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 गोल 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 घुमाती रहती है, और वो सलमान खान उधर से बोलता है फोन पे कि अब बस भी करो, कितना घुमाओगी, राइट। तो याद रखना ये पेशेंट रियल में घुमाते हैं। जो साइजोफ्रेनिक होते हैं इनकी सोच के अंदर क्या पाया जाता है बेटा? इनकी सोच में सरकमस्टेंशियलिटी पाया जाता है। अंडरस्टैंड ना, सरकमस्टेंशियलिटी प्रेजेंट होता है। Glance association, repetition of similar sounding word, चट पट नट कट बट शट लट। याद रखना दोस्तों, जितनी बातें ये हमसे बोलेगा एक जैसा साउंड आएगा। जब साउंड एक जैसा आएगा ना भैया, तो इसको बोलूंगा क्लेंज एसोसिएशन। छोटे छोटे क्वेश्चन आएंगे ये सब सिंगल लाइनर। याद रखना बेटा, repetition of similar sounding words, अगर एक ही जैसे साउंडिंग वर्ड्स पेशेंट बोल रहा है तो उसको बेटा क्या कहते हैं, उसे क्लेंज एसोसिएशन कहते हैं। आज ही डिसाइड कर लेना कि पूरी पढ़ाई कहां से करनी है, नौ दिन की नॉर्थे वाली, और NIMHANS कहां से तैयार होगा आपका। दोस्तों इको ले लिया, अरे ले लिया दिल दे दिया दिल है दिल दे के ना तड़पाना, चुरा लिया है तुमने जो दिल को, नजर नहीं चुराना सनम। लाइक कर दो भैया वीडियो को, लाइक कर दो बब्बर शेरों। याद रखना दोस्तों, मैंने कहा parrot like repetition of the another's word.
तोते जैसी भाषा, तोते जैसा रिपीटेशन कौन से पेशेंट्स में होता है? साइजोफ्रेनिया के पेशेंट्स में होता है। तोते जैसा रिपीटेशन क्या कहलाता है बेटा? तोते जैसा रिपीटेशन इकोलेलिया कहलाता है। इकोलेलिया और प्रैक्सिया दोनों बातों में डिफरेंस है। प्रेक्सिया एक बिहेवियर है और लेलिया एक सोच है। अंडरस्टैंड बेटा, दोनों में डिफरेंस भी याद रखना। लेलिया एक सोच है और प्रैक्सिया, प्रैक्सिया एक बिहेवियर है। तो जो इकोप्रैक्सिया अपन पढ़ेंगे ना, वो कहां पढ़ेंगे बेटा कि किसी के बिहेवियर को बार बार रिपीट करना इकोप्रैक्सिया होता है। और इकोलेलिया किसी के वर्ड्स को तोते की तरह रिपीट करना, वो कहलाता है इकोलेलिया। तो साइजोफ्रेनिया में लेलिया भी होता है, प्रैक्सिया भी होता है, लेकिन प्रैक्सिया और लेलिया में अंतर यह है कि प्रैक्सिया एक सोच है और, अ, लेलिया एक सोच है और प्रैक्सिया एक बिहेवियर है। अंडरस्टैंड बड़े, अ, क्लियर है बेटा? नेक्स्ट देखो, flight of ideas, rapid repeated change in the topic, shifting of the ideas. अभी थोड़ी देर पहले आ रहा था इसके माइंड के अंदर कि अच्छा ऐसा करते अपन वहां चलेंगे यार, अ, स्विमिंग पूल चलेंगे नहाने के लिए। अगला आइडिया इसके पास आ गया कि अरे यार ऐसा करते हैं अपन पढ़ाई करते हैं। फिर अगला थर्ड आइडिया आ गया कि अच्छा ऐसा करते हैं यार अपन तो NIMHANS की तैयारी करते हैं। फिर नेक्स्ट आइडिया आ गया कि ले चल चाय पीने चलते हैं यार। और फिर चौथा आइडिया आ गया कि ले चल यार साहू सर की क्लास स्टार्ट हो गई, ये क्लास अटेंड करते हैं यार। अरे बेटा, rapidly shifting of the ideas, that is flight of ideas. Rapid shifting of the ideas, this is non flight of ideas. Ideas of the reference, neutral stimuli has a special meaning. दोस्तों कोई स्टिमुलाई नहीं है but it is indicating that इसके लिए बहुत स्पेशल मीनिंग वो चीज रखता है। तो ऐसा जिसके अंदर कोई भी मीनिंगलेस स्टिमुलाई है दोस्तों, न्यूट्रल स्टिमुलाई है, लेकिन but he is presenting it as the special meaningful, uh, stimuli, this is called as the ideas of the reference. Loose association यानी decrease connectedness of the thoughts and the topics. दोस्तों थॉट्स और टॉपिक्स में कोई कनेक्टिविटी नहीं होना, याद रखना इसको, काफी इंपॉर्टेंट है बेटा, स्टार लगा लो। कनेक्टिविटी का लॉस हो जाना क्या कहलाता है? Loose association. एसोसिएशन का मतलब होता है दोस्तों संबंध, यानी कि कनेक्टिविटी, और कनेक्टिविटी शब्दों में सेंटेंसेस के अंदर नहीं पाया जाना कहलाता है लूज एसोसिएशन। दोस्तों नियोलॉजिज्म यानी कि ये ऐसे शब्द भी बना करके आपको बता देगा जो दुनिया में है ही नहीं। तो नई खोज अगर शब्दों की करवानी है ना तो साइजोफ्रेनिया वाले पेशेंट को पकड़ के लाना, पड़ेगा, यानी नियोलॉजिज्म होगा। दोस्तों प्रेशर्ड स्पीच, इसकी जो बोलने की टोन होगी ना उसमें ये बहुत ताकत लगा करके बोलेगा, प्रेशर के साथ बात करेगा, यानी कि रैपिडली होगा और फोर्सफुल होगा। तो रैपिड और फोर्सफुल स्पीच क्या कहलाता है? प्रेशर्ड स्पीच। और किसमें होता है? साइजोफ्रेनिया में होता है। नियोलॉजिज्म किसमें होता है? साइजोफ्रेनिया में होता है। लूज एसोसिएशन किसमें होता है? साइजोफ्रेनिया में होता है। फ्लाइट ऑफ आइडियाज किसमें होता है? सर साइजोफ्रेनिया में होता है। इकोलेलिया किसमें होता है? सर साइजोफ्रेनिया में होता है। क्लेंज एसोसिएशन किसमें होता है? सर साइजोफ्रेनिया में। सरकमस्टेंशियलिटी किसमें होती है? सर साइजोफ्रेनिया के अंदर। सर कॉन्क्रीट थिंकिंग किसमें है? साइजोफ्रेनिया के अंदर। सर मीनिंगलेस थिंकिंग किनकी? साइजोफ्रेनिया के अंदर। अंडरस्टैंड बेटा, क्लियर है? नेक्स्ट बात करता हूं टेंजेंशियलिटी, और अक्सर ये एग्जाम के अंदर पूछा जाता है logical digression from original discussion. याद रखो बेटा, logical digression from the original discussion, this is non tangentiality, understand. तो ये ऐसे फीचर्स हैं दोस्तों जो थिंकिंग से रिलेटेड एबनॉर्मलिटीज हैं, किसमें? साइजोफ्रेनिया के अंदर। आगे बात करते हैं दूसरा पार्ट, लगा दो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, और ये होगा बेटा साइजोफ्रेनिया याद कर लिया ना, इसका मतलब समझो आपने आधी साइकेट्रिक याद कर ली बेटा, और इसीलिए मैंने सबसे पहले आपको साइजोफ्रेनिया पढ़ाया ताकि आपको खूब टाइम मिले और आप तैयार कर लो। उसके बाद अपन को पता है ना अपन क्या-क्या तैयार करेंगे, तो बेटा साइकेट्रिक के पूरे डिसऑर्डर्स को सबसे पहले तैयार करेंगे अपन, उसके बाद की बातें हैं सारी। तो ये टॉपिक्स हैं जो अपन को प्रिपेयर करना है। सबसे पहला साइकेट्रिक के disorder, forensic, ECT, psychotherapy, psychopharma, neuro, neuro के लेक्चर में दे चुका हूं पूरे यूट्यूब के ऊपर, बेसिक जनरल नर्सिंग, एमसीक्यू की छह क्लासें और सोशियो और साइकेट्रिक साइकोलॉजी, ये सब प्रिपेयर कर लो तो समझो NIMHANS आपके लिए निकल चुका है। तो याद रखना बेटा। <clears throat> अब आती है बात कि सर कौन-कौन से ऐसे बिहेवियर होंगे जो डिसऑर्गेनाइज्ड हो चुके हैं, जिसमें बिहेवियर का पैटर्न जो है पेशेंट का वो डिस्टर्ब हो चुका है। तो आइए जानते हैं। सबसे पहला बेटा, एक तरफ थिंकिंग का पैटर्न, सॉरी बिहेवियर का पैटर्न, और दूसरी तरफ होगा डेफिनेशन। तो agitation, restless with increased emotions और टेंशन। दोस्तों मैंने कहा कि पेशेंट के अंदर अगर रेस्टलेसनेस है तो रेस्टलेसनेस को क्या बोला जाता है? एजिटेशन बोला जाता है। दोस्तों hostility with the potential for verbal और physical violence, this is aggression. तो प्यारे बच्चों याद रखना साइजोफ्रेनिया के क्लाइंट्स के अंदर एग्रेशन भी होता है। एग्रेशन यानी कि बढ़ा हुआ behaviour. Dear student, psychomotor disturbances इसके अंदर पाए जाते हैं। स्टीरियोटाइप होता है यानी कि repetitious purposeless activity peculiar to the patient. Stereotypic होते हैं, इकोप्रैक्सिक होते हैं। प्रैक्सिक का मतलब होता है किसी दूसरे के बिहेवियर को मोटर एक्टिविटी को रिपीट करना, बार बार रिपीट करना। और मैंने कहा स्टीरियोटाइपिक का मतलब है दोस्तों रिपीशियस, एक ही पोस्चर, एक ही जैसी स्पीच मेंटेन करके रखना जिसका कोई मतलब नहीं है, जो पर्पस लेस है। तो अगर एग्जामिनर कह देता है बेटा आपसे कि पर्पसलेस रिपीशियस पोस्चर या speech in the patient, this is known as, तो this is known as the stereotype. Understand बेटा? नेक्स्ट, वैक्सी फ्लेक्सिबिलिटी यानी fixed posturing for extended period. अब बहुत अधिक समय से जैसे पेशेंट बैठा है, आंखें भी नहीं मटका रहा है, आंखें भी फिक्स है, और एक फिक्स पोस्चर में अगर काफी टाइम से आप देख रहे हो तो जब आप NIMHANS के अंदर जॉब करने जाओगे तो देखोगे कि साइजोफ्रेनिया के जो पेशेंट रहेंगे ना, वो एक ही पोस्चर मेंटेन करके बैठे रहेंगे बेटा। और इसलिए याद रखना फिक्स पोस्चर को कहते हैं वैक्सी फ्लेक्सिबिलिटी। याद रखना रिग्रेस्ड बिहेवियर यानी चाइल्ड लाइक इमैच्योर बिहेवियर को कहते हैं रिग्रेस्ड बिहेवियर। बच्चे जैसी बातें करना, बचपन जैसा बिहेवियर करना, this is the regressed behaviour. दोस्तों याद रखना sustained increase attention to the external stimuli, बाहरी एनवायरनमेंट के प्रति बढ़ा हुआ external stimuli awareness, this is called hyper vigilance. अरे विजिलेंस सर्विस, विजिलेंस का मतलब बहुत ही ज्यादा कॉन्शियसनेस शो करना। पेशेंट ऐसा कि मतलब उसको बहुत चिंता है, जैसे उसी को चिंता है दुनिया में, तो अगर ऐसा कोई रिस्पॉन्ड कर रहा है ना, तो ये मान के चलो उसको हाइपर विजिलेंस है। जैसे अभी मैं बोल दूं कि आपके सिलेक्शन की चिंता मुझे ही है और ओवर एक्टिंग करूं दोस्तों, और जबरदस्ती ऐसा ऐसा माहौल क्रिएट करूं कि बस आपकी सिलेक्शन की चिंता बस मैं ही कर रहा हूं और दुनिया में कोई नहीं कर रहा, तो मतलब क्या है वो वो है दोस्तों हाइपर विजिलेंस। अंडरस्टैंड? बच्चे जैसा बिहेवियर करूं तो रिग्रेस्ड बिहेवियर बोलना है आपको। यदि रखिएगा दोस्तों फिक्स पोस्चर मेंटेन करके रखूं तो वैक्सी फ्लेक्सिबिलिटी इसको कहा जाता है। बार बार किसी के बिहेवियर को रिपीट करे तो इकोप्रेक्सिया कहते हैं। स्टीरियोटाइप मतलब just guys purposeless repeated activity या behaviour, this is stereotype. Yes और नो गाइस, क्लियर हो गया है? प्यारे बब्बर शेरो आगे बात करता हूं। साइजोफ्रेनिया कितने टाइप्स का होता है? तो पहला पैरानॉइड है, डिसऑर्गेनाइज्ड है, कैटाटोनिक है और अनडिफरेंशिएटेड है। चारों को कंपैरेटिवली पढ़ लीजिएगा। पैरानॉइड साइजोफ्रेनिया में डिल्यूशन ऑफ द परसिक्यूशन पाया जाता है दोस्तों। ग्रैंडियोसिटी इसके अंदर होती है, रिलीजियोसिटी इसके अंदर होती है, सोमेटाइजेशन इसके अंदर होता है, डिसऑर्गेनाइज्ड थिंकिंग और बिहेवियर इसके अंदर पाया जाता है। तो प्यारे बब्बर शेरो याद रखना कि अगर पेशेंट, एक पेशेंट साइजोफ्रेनिया में भी, अब वैरायटी बता रहा हूं आपको कि साइजोफ्रेनिया में भी वैरायटी क्रिएट करनी है और मोस्ट कॉमन चार वैरायटी आप क्रिएट कर लो दोस्तों। पैरानॉइड साइजोफ्रेनिया मतलब पैरानोइया इसके अंदर पाया जाएगा। पैरानोइया का मतलब है दोस्तों सस्पिशियसनेस, क्या पाया जाएगा? सस्पिशियसनेस। सस्पिशियसनेस मतलब ये आपसे बोलेगा कि आपने इसके खाने में जहर मिला दिया है। तो आपको क्या करना है, ऐसे बिहेवियर्स को, पैरानोइया को कम करने के लिए इसको ही एक्टिविटी करने देना है दोस्तों, आपको नहीं करना है। कोई दो लोग इसके सामने हंस रहे हैं तो ये यही डिटेक्ट करेगा कि मुझ पे हंस रहे हैं। तो पैरानोइया, सस्पिशियसनेस इसके अंदर पाया जाता है। पर्सिक्यूशन का डिल्यूशन होता है पहला क्वेश्चन, ग्रैंडियोसिटी का डिल्यूशन होता है दूसरा क्वेश्चन, रिलीजियोसिटी इसके अंदर पाई जाती है तीसरा क्वेश्चन, सोमेटाइजेशन होता है बॉडी के प्रति, और सारे ही बिहेवियर और थिंकिंग के डिसऑर्गेनाइज्ड बिहेवियर जो अभी मैंने बताया। Disorganised schizophrenia child like affect इसका होता है, यानी इमोशन जो होते हैं वो बच्चे जैसे होते हैं। एक जो पर्सन है साइजोफ्रेनिया का पेशेंट है और बच्चे जैसी हरकतें करता है, बच्चे जैसे उसके अफेक्ट हैं दोस्तों, तो उसको कौन सा साइजोफ्रेनिया है? उसको है बेटा डिसऑर्गेनाइज साइजोफ्रेनिया। सोशली इंसेप्ट होता है ये पर्सन, सेक्सुअली अनइनहिबिटेड होता है और डिसऑर्गेनाइज स्पीच बिहेवियर इसमें भी पाया जाता है। <clears throat> कैटाटोनिक यानी कि psychomotor disturbances that may be excessive और इन्वॉल्व द इमोबिलिटी यानी कि वैक्सी फ्लेक्सिबिलिटी। दोस्तों याद रखना, कैटाटोनिक यानी कि साइकोमोटर डिस्टर्बेंसेस अगर पेशेंट में नेगेटिविज्म होगा, म्यूटिज्म होगा, पोस्चरिंग इसका होगा, इकोलेलिया इकोप्रेक्सिया प्रेजेंट होगा, तो साइजोफ्रेनिया कौन सा है दोस्तों? कैटाटोनिक, वेरी इंपॉर्टेंट। याद रखना अनडिफरेंशिएटेड में डिल्यूशन, हेलुसिनेशन तो होगा और डिसऑर्गेनाइज स्पीच एंड बिहेवियर भी होगा। तो schizophrenia in case the disorganised behaviour, तो dear student delusion and hallucination they present in case of the most of schizophrenias, but especially we uh, if we want to differentiate between among the four of type of schizophrenia, we can say that guys ki uh, hallucination and illusion especially present, delusion especially present in undifferentiated. Dear student, catatonic mein posturing, negativism, mutism, these are very most important. Understand guys, clear ho gaya hai. Then after I am just saying you that ki what will be the disorganized, तो child like behavior is very important और paranoid यानी कि paranoia present होना, they are specific feature of the schizophrenic patients. अगर आप कैटेगराइज करने से रिलेटेड क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं तो schizophrenia is a very important topic और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में 5 to 10 question definitely ask in every exam और स्पेशली NIMHANS तो भाई दो ही यूनिट पे डिपेंड होता है, न्यूरो और साइकेट्रिक। अंडरस्टैंड गाइस, और दोनों को आपको बेस्ट करके ही जाना है, तभी जाके आप NIMHANS देने जाइएगा भाई, अगर आपकी तैयारी है तो। चलिए एक क्वेश्चन आया है बेटा, अ क्लाइंट बिकमिंग एजिटेट, कैसा हो चुका है? रेस्टलेस हो चुका है, एजिटेट हो चुका है during discussion group. She state that I know that all of you hate me, और पेशेंट ने क्या कहा कि मैं जानता हूं तुम सब मुझसे नफरत करते हो, ऐसा कह रहा है कि तुम मुझसे नफरत करती हो। यस नो, she leave the group और गोज टू द रूम, वो आपके ग्रुप को छोड़ करके कमरे में चला गया है। Which action by the nurse therapeutic for the client, तो क्लाइंट के लिए कौन सा Action as a nursing officer आप करेंगे दोस्तों? चार ऑप्शन दे रहा हूं आपको। पहला ऑप्शन है after group ask the client to talk to the nurse about her concern. तो किस तरह से आप इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करेंगे guys? Put your correct answer. Answer करने का बारी आ गई है बेटा, अब अब जवाब देना है, ठंडे मत बैठे रहो, खूब पढ़ लिया आपने साइजोफ्रेनिया, अब जवाब दो। नॉट रॉन्ग आंसर बेटा, ऐसा नहीं करना है आपको, ऐसा नहीं करना है। अगर आप ऐसा करोगे तो क्या होगा, उसका पैरानोइया, पैरानोइया जो है ना, यानी कि सस्पिशियसनेस जो है ना बेटा, वो और ज्यादा बढ़ेगा, सस्पिशियसनेस को इंक्रीज करेगा ये वाला बिहेवियर। तो आपको पता चल चुका है कि इस क्लाइंट के अंदर जो है वो सस्पिशियसनेस है, ये सोच रहा है कि आप गलत बात आपके बारे में सोच रहा है, आप वैसे नहीं हो लेकिन आपके बारे में फिर भी वैसा सोचा जा रहा है इसके द्वारा, यानी कि ये सस्पिशियस हो रहा है, पैरानोइया इसके अंदर है कि you all are hate to me, कि ये ऐसा कह रहा है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है रियल के अंदर। तो याद रखना बेटा, जब भी कभी सस्पिशियस कंडीशन हो तो उस सस्पिशियस कंडीशन में आप पेशेंट के ऐसा बिहेवियर नहीं करेंगे जिससे कि सस्पिशियसनेस और बढ़े। तो आप क्या करें, अगर ये चला गया है तो चले जाने दो, कोई बात नहीं, ग्रुप पूरा हो जाए ना उसके बाद ask the client to talk, आप इससे पूछेंगे, बात करने के लिए बोलेंगे the nurse about her concern, और पूछेंगे कि भाई आपको क्या दिक्कत है, क्यों आप ऐसा सोच रहे हो, क्यों ऐसा आपने किया है, मीटिंग छोड़ के आप क्यों आ गए। अंडरस्टैंड बेटा? तो ये आपका करेक्ट बिहेवियर होगा। First option will be the right answer. Crystal clear है बेटा? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप, the wife of a client diagnose with the paranoid schizophrenia. एक पेशेंट की वाइफ है जो साइजोफ्रेनिया के लिए डायग्नोस हुई है, पैरानॉइड है, visit 2 days after her husband admission and straight to the nurse. Why is not he eating? <coughs> He is still thinking about his food being poisoned. Which of the following appraisal by the nurse is more accurate? Wife inequity is reasonable. Education about her husband's medication is needed. Her expectation of her husband are realistic. An increase in the client's medication is indicated. दोस्तों, जब कभी भी सस्पिशियस या पैरानॉइड पेशेंट है तो हम उसके लिए क्या थेरेप्यूटिक बिहेवियर करेंगे, क्योंकि यहां भी सिचुएशन जो है पॉइजन वाली है। He still thinking about his Food is being poisoned. Patient को ऐसा लग रहा है कि फूड में आपने पॉइजन मिला दिया है। तो प्रीवियस क्वेश्चन जो मैंने सोल्व करवाया था उसी से लिंक रखता है। तो हमने आपको समझाया था कि मीटिंग के बाद आप जाना और उस पेशेंट से पूछना कि भैया आपको क्या दिक्कत है और समझाना। वही यहाँ पर करेंगे बेटा कि जब भी कभी किसी को पैरानोइया हो रहा हो तो education about her husband's medication is needed is a very right answer in this question. Understand बेटा? So the B option will be the right answer. Crystal clear है? Next question, as the suspicious client state, एक सस्पिशियस पेशेंट आपको कहता है I know you nurses are spraying my food with a poison as you take it out of the cart. अगर पेशेंट ऐसा कह रहा है कि Nurses आप जो हैं, आप लोगों ने मेरा जो खाना निकाला है ना कार्ट में से बाहर, उसमें पॉइजन स्प्रे कर दिया है। और इस तरह के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम के अंदर मिलेंगे आपको बेटा। एग्जाम्पल बेस्ड मतलब कोई स्टेटमेंट आपको मिलेगा और उस स्टेटमेंट को पढ़ करके आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि डिजीज कंडीशन क्या है और उसके लिए आपका राइट बिहेवियर क्या होगा। साइकेट्रिक में ये बहुत मैटर करता है कि पेशेंट ने अगर ऐसा कहा है तो आप क्या रिस्पॉन्स करेंगे, दैट इज इंपॉर्टेंट। तो कह रहा है which of the following action would be the most likely to the successfully. Serving food, only food that come in the sealed packages, asking what kind of poison, giving the client canned supplement until the dilution subside, allowing the client to be the first to open the cart and get a tray. प्यारे बच्चों, जब कभी भी किसी को डाउट है, शक है, तो हम उसी को अलाउ कर देंगे कि भैया तू ही ये डिब्बा खोल के देख ले अगर तुझे लग रहा है तो। तो D option will be the right answer in this question. Clear हो गया है? Next question, if the adolescent who witness the violence of school are trying to other who experience crisis, how most likely feeling? दोस्तों क्राइसिस वाले पेशेंट्स की मोस्ट लाइकली फीलिंग क्या होती है? बेटा जवाब दो कि जिनको क्राइसिस होता है वो लोग क्या महसूस करते हैं, और लिख लो इस पे AIIMS. याद रखना बेटा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के, कैसे NIMHANS हो चाहे AIIMS हो, that is very valuable question. तो अगर आप कह रहे हैं क्राइसिस के बारे में, तो क्राइसिस के जो विक्टिम्स होते हैं ना, they are feeling the helpless. तो क्या फील करते हैं? हेल्पलेस फील करते हैं, यानी first option is the right answer. Next question, when crisis intervention is provided, which nursing action take the priority? जब आप किसी को क्राइसिस इंटरवेंशन प्रोवाइड कर रहे हो तो सबसे पहली प्रायोरिटी क्या होगी? Explain the benefit of the professional counselling, encourage the survivor to talk about the event, reassuring the survivor that they will adapt, advising the consulting of physician for the drug therapy. When you are just Patient, you are providing the crisis intervention for a patient, then what will be your most accepted behavior? दोस्तों सबसे पहले हमें कोई भी पेशेंट को, जैसे क्राइसिस का पेशेंट है, माना उसने कोई ऐसी दुर्घटना देखी है जिसका उसके दिमाग पे बहुत बड़ा सदमा लगा है, उसको अपन क्राइसिस कहते हैं। अंडरस्टैंड? तो अगर माइंड पे किसी चीज का सदमा लगा है और उस वजह से उसको मेंटल इलनेस हो गया है ना, तो सबसे पहला हमारा जो बिहेवियर होता है दोस्तों वो होता है उसको वेंटिलेट करेंगे अपन। वेंटिलेट करेंगे मतलब वेंटिलेशन का मतलब होता है उसकी फीलिंग्स जो है ना दोस्तों, वेंटिलेशन यानी उसकी जो फीलिंग्स है ना, जो वो महसूस कर रहा है, कैसे भी करके सबसे पहले उनको बाहर निकलाना पड़ता है। This is the priority, understand? Ventilation करना ये प्रायोरिटी होता है। आपका भी कोई भी साथी, फ्रेंड, कोई भी नॉन अगर ऐसा फील कर रहा है तो मोस्ट प्रायोरिटी होती है ventilate the feelings. Understand guys? तो क्या करना है आपको? Encourage the survivor to talk about the event. जो क्राइसिस का सर्वाइवर है दोस्तों उसको इवेंट के बारे में बात करने के लिए एनकरेज करना ही सबसे ज्यादा प्रायोरिटी थेरेप्यूटिक इंटरवेंशन होगा। क्रिस्टल क्लियर है? तो ये है दोस्तों आपकी सुपर लेक्चर सीरीज का पहला लेक्चर NORCET और दोनों, चाहे NIMHANS, चाहे NORCET देना या NIMHANS देना, दोनों के लिए कॉमन पढ़ा रहा हूं। यानी NORCET के लेवल की साइकेट्रिक भी मैं आपको साथ में दे रहा हूं, यानी आपकी दोनों एग्जाम की तैयारी हो जाएगी। क्रिस्टल क्लियर है? तो ये था दोस्तों साइजोफ्रेनिया। पक्की बात है, अगर पूरा लेक्चर आपने प्रिपेयर कर लिया है तो साइजोफ्रेनिया के जो क्वेश्चन है वो आउट ऑफ नहीं जाएंगे। अंडरस्टैंड दोस्तों? Thank you so much, love you guys, wish you all the best. आप सब बड़ी अच्छी जॉब लगे, आपका सिलेक्शन हो, और जितने एफर्ट मुझसे हो सकते हैं वो मैं कर रहा हूं। Thank you so much, bye bye, love you, wish you all the best. आज के लिए बस इतना ही guys, wish you all the best.